अगर आपको जानना है कि कांग्रेस और उसका नामदार परिवार सिस्टम को कैसे अपने इस्तेमाल के लिए तोड़ता है, इसका एक अनादर करते रहते हैं, मैं उसका एक उदाहरण देना चाहता हूं। नेशनल हेराल्ड का केस, ये वही नेशनल हेराल्ड केस है जिसमें कांग्रेस के अध्यक्ष, उनका परिवार, उनके कई साथी कोर्ट से जमानत पर बाहर है। नेशनल हेराल्ड केस हमारे समय का केस नहीं है, ये केस 2012 से यूपीए के समय से ही चला आ रहा है। तब केंद्र में इनकी रिमोट कंट्रोल वाली सरकार थी। इस केस से साफ हो जाता है कि कांग्रेस के नेता किस तरह से जनी, जमीन हड़प लेते हैं, जनता का धन हथिया लेते हैं। इस केस में ऐसे सभी गंभीर मामले चल रहे हैं। 2012 में नेशनल हेराल्ड की केस की जांच शुरू हुई। यंग india का भी मामला चला। आयकर विभाग, सीबीआई, ईडी के लेवल पर अलग-अलग जांच हो रही है। इस केस में इतनी सारी एजेंसियों ने समन और नोटिस दिए हुए हैं, लेकिन कांग्रेस की फर्स्ट फैमिली अपने आप को इन सबसे ऊपर मानती है। उन्होंने इनमें से किसी इंस्टीट्यूशंस को तवज्जो नहीं दी। वो तो यही मानते रहे हैं कि हम तो नामदार है, हम तो राजा है, हमें क्या फर्क पड़ता है, ये हमको कैसे पूछ सकते हैं। उनको लोअर कोर्ट में नहीं आना, जांच में सहयोग नहीं करना, ये सब इस केस में चलता आ रहा है। सच्चाई तो ये है कि उनको सच बताने में बड़ी दिक्कत होती है। यंग india में उनको चौवालीस, फोर्टी फोर टाइम बुलाया गया, एक बार भी नहीं आए। उनको छह बार, छह महीने में छह बार मौका दिया गया, नहीं आए। अपनी जमीन, अपनी कमाई, अपना इनकम टैक्स रिटर्न, किसी भी चीज को ये लोग जनता के सामने नहीं आने देना चाहते। क्यों? फिर चाहे देश की संस्थाएं चिल्लाती रहे, इसका कारण क्या है? क्यों इन बातों को छिपाना चाहते हैं? हम लोगों में से तो कोई नहीं छिपाता। जमानत पर बाहर घूमने वाले ये लोग जिस किसी संस्थान की इज्जत नहीं करते, वो देश का क्या आदर करेंगे?
अरे हमको इन्होंने अपने दस साल के कार्यकाल में कितनी नोटिस भेजी, ऐसा क्या कुछ नहीं किया जिससे हमें परेशान कर सके। लेकिन मुझे कानून पर विश्वास था, सत्य पर भरोसा था, मैं कानून को मानने वाला इंसान हूं। और इसलिए जब एसआईटी बनी थी, मैं खुद एक डिस्ट्रिक्ट लेवल के पुलिस ऑफिसर के सामने मुख्यमंत्री था, गाजे बाजे के बिना सिंपल सुबह चला गया था। नौ घंटे तक मेरी पूछताछ की गई थी, एक कुर्सी पर बिठा करके मुझे पूछा रहा था, उनके हर एक सवाल का हमने जवाब दिया था, क्योंकि हम कुछ भी हो लेकिन कानून हमसे बड़ा होता है, संस्था हमसे बड़ी होती है, यह संस्कार है करके हम लेके हैं। और ये सब इसलिए क्योंकि मुझे सत्य पर भरोसा है, मुझे हमारी संस्थाओं पर विश्वास है। ये जमानती नेता, इनको न कानून पर विश्वास है, न इनको सत्य पर भरोसा है, और न ही इनको संस्थानों पर विश्वास है। इनको राजशाही पर भरोसा है। हम लोकशाही को मानने वाले लोग हैं। ये लोग कैसे देश को सत्य के रास्ते पर, बिना भ्रष्टाचार के इस विकास के रास्ते पर ले जा पाएंगे? इसलिए मैं आज आपसे एक और सवाल करना चाहता हूं। साथियों, जब आप अपने परिवार में थोड़ा सोचिए, मेरे इस सवाल को आज यहां से निकल के अपने परिवार के बैठ, बैठे और सोचते से सोचो, मैं क्या कहना चाहता हूं, आप भली भांति इस बात को समझ पाएंगे। जब आप अपने परिवार में कोई सेवक रखते हैं तो आप कैसे सेवक को पसंद करते हैं? मैं चाहूंगा देशवासी मेरे इस सवाल पर गौर करें। क्या हम ऐसे सेवक को पसंद करेंगे जो परिवार के एक-एक सदस्य को कानों में कुछ न कुछ भर करके दूसरे से लड़ाता रहे, एक दूसरे के खिलाफ भड़काए, एक के कान में कुछ बात कहे और दूसरे के कान में कुछ कहे? क्या आप ऐसे सेवक को पसंद करेंगे जो घर का सामान चोरी करे, घर का पैसा चोरी करे और अपने परिवार में बांट दे, अपने रिश्तेदारों में बांट दे? ऐसा सेवक पसंद करेंगे क्या? ऐसा सेवक पसंद करेंगे क्या? क्या आप अपने सेवक से ये उम्मीद रखते हैं वो मोहल्ले के कुछ लोगों के साथ मिलकर घर की मान मर्यादा का अनादर करे, पड़ोसी को घर की बातें बताएं? क्या ऐसा सेवक कोई चाहेगा क्या? आप अपने घर में ऐसा सेवक चाहेंगे क्या? क्या आप सेवक से यही उम्मीद रखते हैं कि घर में कोई समस्या हो, घर को उसकी जरूरत हो, तो वो दो दो तीन तीन महीने की छुट्टी मनाने चला जाए?
और कहां गया है इसका पता भी ना हो, क्या ऐसा सेवक चाहिए क्या किसी घर में? किसी घर में ऐसा सेवक कोई रखेगा क्या? जैसे आप अपने घर का सेवक तय करते हैं, वैसे ही आप तय करिए कि देश को प्रधान सेवक कैसा चाहिए। देश को रात दिन कठोर परिश्रम करने वाला, आप 12 घंटे काम करें तो वो 18 घंटे काम करे, देश के हर नागरिक की अपनेपन के साथ सेवा करने वाला, देश की भावी पीढ़ी की चिंता करने वाला, ईमानदारी को उसूल मानने वाला, सबको एकजुट रखने वाला, ऐसा सेवक चाहिए कि वो वाला चाहिए? देश तय करे देश को कैसा सेवक चाहिए।